जब हाला ग्रह के एक्यूजर रोनन को गार्डियंस ऑफ the Galaxy के फर्स्ट पार्ट में मार दिया जाता है तो उसकी जगह डार्बेन क्री के लोगों की नई एक्यूजर बनती है, जिसके पास रोनन के जैसे वॉर हैमर होता है। उसको यूनिवर्सल वेपन भी कहते हैं। डार्बेन ने अपने आप को हाला का सुप्रीमर घोषित कर दिया था। वो अपने साथियों के साथ एक लंबे समय से किसी चीज को ढूंढ रही थी और वो उसको एक बंजर पड़े ग्रह पर खुदाई करने पर मिल जाता है। वो एक मेटल बैंड होता है। डार्बेन उसको तुरंत पहन लेती है, जिसकी वजह से उस बैंड से रोशनी के साथ ऊर्जा निकलती है जो उसी के शरीर में समा जाती है। उसके बाद वो दूसरे बैंड को ढूंढने लगती है, क्योंकि ये बैंड जोड़ी में बनाया गया था। बिना दूसरे के अकेले बैंड की ताकत भी आधी ही रहती है, इसीलिए उसका सेनापति उससे दूसरे बैंड को जल्दी ढूंढ लेने का उससे वादा करता है। असल में दूसरा बैंड पृथ्वी पर मिस marvel यानी कि कमाला के पास था, जो उसकी नानी ने उसको दिया था और उनको उनकी माँ आयशा ने दिया था, जो एक जिन्न थी। कमाला अपने कमरे में अपनी इमेजिनेशन के सहारे एक कॉमिक ड्रॉ कर रही होती है, जिसमें वो खुद captain marvel के साथ दुश्मनों के छक्के छुड़ा रही होती है, जिसका सच्चाई से कोई मतलब ही नहीं होता। कमाला captain marvel के लिए इस कदर दीवानी थी, उसने अपना पूरा कमरा उसकी और marvel की फोटो और ड्राइंग से भर रखा था। तभी वो देखती है उसका बैंड अचानक से अपने आप चमकने लगा है। इससे पहले कमाला कुछ समझ पाती वो टेलीपोर्ट हो जाती है। कमाला के अचानक से टेलीपोर्ट होने से कुछ देर पहले captain marvel किसी अनजान ब्रह्मांड में अपने स्पेसशिप पर अकेली रह रही होती है। वो स्क्रल के टॉर्चर डिवाइस की मदद से अपनी यादों को देख रही होती है। तभी उसको अपनी दोस्त मारिया की बेटी मोनिका से किया वादा याद आता है। जब वो सुप्रीम इंटेलिजेंस को खत्म करने के लिए पृथ्वी को छोड़ रही होती है तो वो मोनिका से कहती है, मैं बस यूं गई और यूं आई। इस याद को देखते ही marvel डिवाइस को अपने सिर से हटा देती है। उस शिप पर उसके साथ सिर्फ गूज होती है, जो एक बिल्ली है, और उसी ने फ्यूरी की आंख फोड़ी थी। तभी पृथ्वी के सौर मंडल में अपने सेवर यानी कि एक अंतरिक्ष यान पर रह रहे फ्यूरी marvel से कांटेक्ट करके उसको बताते हैं, सारे जंप पॉइंट्स की एनर्जी अचानक से बहुत ज्यादा बढ़ गई है और इसकी शुरुआत M B four one eight ग्रह से हुई थी और तुम अभी उसी ग्रह के आसपास हो, तो क्या वहां जाकर देख सकती हो कि क्या हुआ है? तो marvel उसका पता लगाने के लिए तैयार हो जाती है। फ्यूरी आगे उसको बताते हैं, उस बढ़ी हुई एनर्जी से सेवर के डाटा एनालाइजर रडार में कुछ खराबी आ गई है, तो मोनिका और उसकी टीम उसको ठीक करके हमें आगे की जानकारी देगी। मोनिका का नाम सुनते ही marvel उससे पूछती है कि वो तुम्हारे पास स्पेस में क्या कर रही है, तो फ्यूरी बताता है वो अब बच्ची नहीं रही, बड़ी हो गई है। इतने में marvel गूस के साथ M B four one eight ग्रह पर आ जाती है, जहां डारबैन को बैंड मिला था। वहां आकर marvel फ्यूरी को बताती है, यहाँ एक जंप पॉइंट है जो बंद नहीं हो पा रहा, ये ऐसा है जैसे ये अटक गया हो। marvel को वहाँ पत्थर पर बैंड का एक ब्लू प्रिंट भी मिलता है। फिर वो उस जंप पॉइंट को देखने के लिए उसके नजदीक चली जाती है। दूसरी तरफ मोनिका भी अपने पास वाले जंप पॉइंट की रीडिंग लेने के लिए उसके पास पहुंचकर देखती है कि वहां से अभी भी एनर्जी लीक हो रही है।
अब वो दोनों जैसे ही अपने अपने जंप पॉइंट से निकलने वाली एनर्जी को छूती हैं, ठीक उसी समय कमाला के हाथ पर बंधा बैंड चमकने लगता है। तभी मोनिका स्विच होकर captain marvel की जगह M B four one eight ग्रह पर आ जाती है। marvel स्विच होकर कमाला के घर में और कमाला स्विच होकर मोनिका की जगह उसके स्पेस सूट में टेलीपोर्ट हो जाती है। अब मोनिका की जगह कमाला को स्पेस में देखकर फ्यूरी का सर चकरा जाता है। असल में मोनिका बिना स्पेस सूट के उस ग्रह पर इसलिए जिंदा थी क्योंकि वांडा विजन सीरीज में वांडा के द्वारा बनाई गई स्टैटिक दीवार को पार करने की वजह से उसके अंदर एनर्जी को देखने और खुद को ऊर्जा में बदलने की सुपर पावर आ गई थी और इसी वजह से उसका नाम कैप्टन रैम्बुआ भी होता है। इधर कमाला के घर वाले marvel को उनके घर से निकलता देख हैरान हो जाते हैं। अब marvel उनके घर से निकलकर जैसे ही अपनी पावर्स को यूज करती है तो वो वापस M B four one eight ग्रह पर टेलीपोर्ट हो जाती है। अब उसको वहाँ क्री के सैनिक दिखाई देते हैं। वो marvel पर हमला कर देते हैं तो marvel उन सबको मारकर वापस अपने शिप पर आ जाती है और फ्यूरी को बताती है ये सब डारबैन का किया धरा है और अब वो स्कल्स को खत्म करने गई है। तो फ्यूरी उसको बताते हैं डारबैन उनसे लड़ने नहीं बल्कि समझौता करने गई है। इस पर marvel उनसे कहती है कि मुझे डारबैन पर भरोसा नहीं है और वो टार्नेक्स ग्रह के लिए निकल जाती है जहां स्कल्स अपना रिफ्यूजी कैंप बनाकर रह रहे होते हैं। वहीं कमाला और उसकी फैमिली साथ ही मोनिका और फ्यूरी इस बात से परेशान होते हैं कि आखिर वो तीनों एक दूसरे की जगह स्विच कैसे हो रही हैं। इतने में marvel टार्नेक्स ग्रह पर आ जाती है। वहीं स्कल्स के रिफ्यूजी कैंप में डारबेन अपने साथियों के साथ स्कल्स के सम्राट ड्रोज के पास आकर उसको बताती है, हमारे सुप्रीमर के मारे जाने के बाद हमारे ग्रह हाला पर ग्रह युद्ध छिड़ गया, जिसकी वजह से वहां सांस लेना भी मुश्किल है और हमारा सूरज लगभग बुझ चुका है। इसीलिए मैं इस ग्रह की हवा को अपने ग्रह हाला पर ले जाने आई हूँ और क्योंकि हवा के बिना तुम लोग मारे जाओगे तो मैं तुम सभी स्कल्स को सम्मान के साथ हाला पर बसाऊंगी और हम सब अपनी दुश्मनी को भुलाकर मिलकर रहेंगे। इतनी देर में marvel क्री के शिप में अंदर आ जाती है। अब वो जैसे ही सैनिकों को मारने के लिए अपनी पावर यूज करती है तभी उसकी जगह कमाला स्विच होकर शिप पर आ जाती है, जिसके सामने गूज वो बिल्ली दो सैनिकों को निगल जाती है। उस मंजर को देखकर कमाला डर जाती है। अब कमाला के पावर को यूज करने की वजह से मोनिका वहां आ जाती है। फिर वो तीनों जितनी बार अपनी पावर को एक साथ यूज करती हैं उतनी बार वो एक दूसरे की जगह पर लगातार स्विच होती रहती हैं। अब वो तीनों उसी समस्या के साथ फ्यूरी के सेबर पर, क्री के शिप पर और कमाला के घर पर सैनिकों से लड़ती हैं। सैनिकों को मारने के बाद marvel क्री के सेनापति की बात सुनती है। वो अपने आदमियों को बता रहा होता है कि अकेले बैंड से इतने सारे जंप पॉइंट बनाना बहुत खतरनाक है, इसीलिए अब नए जंप पॉइंट बनाने से पहले हमको दूसरा बैंड भी चाहिए। इधर कमाला अपने घर पर सैनिकों को बांध देती है। तभी फ्यूरी के साथ मोनिका उसके घर आ जाती है। उनको अपने घर देखकर खुशी से पागल हो जाती है।
उसको लगता है फ्यूरी उसको अपनी avengers की टीम में शामिल करने आए हैं। फ्यूरी के लोग उन दोनों क्री सैनिकों को बंदी बनाकर वहां से ले जाते हैं। फिर सारी बातों को समझकर मोनिका सबको बताती है, लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकती है, मैं लाइट की सारी तरंगों को देख और उसमें बदल सकती हूँ, लेकिन तुम कमाला उस एनर्जी को चीजों में बदल सकती हो। इस बात को सुनकर कमाला अपनी पावर को जैसे ही यूज करने वाली होती है, तभी उसकी जगह captain marvel स्विच होकर वहां आ जाती है। marvel को अपने सामने देखकर मोनिका थोड़ी सी सहम जाती है। फिर वो वहां सबको बताती है, हम तीनों का सोर्स कोड एनर्जी है और उस अनस्टेबल जंप पॉइंट को हमारे एक साथ छू लेने से हमारी पावर्स एक दूसरे के साथ उलझ गई हैं और हम जैसे ही अपनी पावर्स को यूज करते हैं तो हम स्विच कर जाते हैं। तभी marvel उससे पूछती है, तुमको पावर कब मिली? तो मोनिका वांडा वाली सारी कहानी उसे बता देती है। फिर कमाला की मां उन दोनों से कमाला के बारे में पूछती है तो marvel उसे लेने अंतरिक्ष में चली जाती है, लेकिन बीच में ही स्विच हो जाने की वजह से कमाला ऊपर से नीचे गिरने लगती है। अब सिर्फ मोनिका ही उसको बचा सकती थी, पर वो आज तक हवा में उड़ी ही नहीं थी। तो फ्यूरी उसको कॉन्फिडेंस दिलाता है कि वो उड़ सकती है। तभी मोनिका अपनी पूरी ताकत लगाकर उड़ जाती है, लेकिन एनर्जी का रूप होने की वजह से कमाला के आर पार निकल जाती है। वो फिर भी कमाला को पकड़ने में कामयाब हो जाती है, लेकिन वो उसे बचा नहीं पाती। तो कमाला गिरने से पहले दोनों के चारों तरफ एक शील्ड बना लेती हैं, लेकिन उनके जमीन से टकराने से पहले ही उसकी जगह captain marvel आ गिरती है और वो दोनों डारवेन के शिप पर उसके सामने आकर गिरती हैं, जिससे वो जिंदा बच तो जाती हैं लेकिन पकड़ी जाती हैं। वहां जैसे ही डारवेन को पता चलता है captain marvel उसके शिप पर थी, तो वो बिना समय गवाए उस दूसरे बैंड को पहन लेती है। उसका बैंड देखकर कमाला अपने बैंड को छुपा लेती है। तभी वो marvel के साथ ही कमाला और मोनिका को जान से मारने के लिए हमला करती है। तभी marvel बीच में आकर उनको बचा लेती है, लेकिन marvel के हमले से डारबैन का बैंड उसकी सारी ऊर्जा सोखकर और ताकत पैदा कर देता है। तभी डारबैन शिप से निकलकर स्कल्स की कॉलोनी पर आ जाती है, तो वो तीनों भी वहीं पहुंच जाती हैं। तो डारबैन को लगता है स्कल्स ने marvel को उनकी हिफाजत के लिए बुलाया है। इस बात से गुस्सा होकर वो अपने वार हैमर को बैंड पर दे मारती है, जिससे निकलने वाली ऊर्जा वहां एक जंप पॉइंट खोल देती है, जो उस ग्रह की सारी हवा को हाला पर खींचने लगता है, जिसकी वजह से वहां तबाही मच जाती है और पूरी कॉलोनी टूटने लगती है। तो वो तीनों जितने स्कल्स को वहां से बचा सकती थी उनको उनके सम्राट ड्रोज के साथ अपने शिप पर लेकर ग्रह से निकल जाती है, लेकिन बाकी बचे स्कल्स उसी ग्रह पर मारे जाते हैं। ये घटना कमाला को बुरी तरह से दुखी कर देती है। फिर सम्राट ड्रोज marvel को बताते हैं वो समझौता करने आई थी और अगर वो धोखा भी देती तो भी हमारा हाल इतना बुरा नहीं होता जितना तुम्हारी मदद से हमारा हुआ है। तो marvel सम्राट ड्रोज के साथ बाकी बचे स्कल्स को सेफ जगह भेजने के लिए वल्करी को बुलाकर उनको उसके साथ एसगार्ड भेज देती है। इधर हाला ग्रह पर डार्बन अपने बचे हुए क्री लोगों को उनका मास्क हटाकर सांस लेने को कहती है। वो सभी तीस सालों के बाद साफ हवा में सांस ले पा रहे थे।
उसके बाद डारबेन सबसे वादा करती है कि वो बहुत जल्दी पानी और सूरज की रोशनी भी अपने ग्रह पर ले आएगी। इस पर उसका सेनापति डारबेन को बताता है, हमारे मरते हुए सूरज को यह अकेला बैंड जिंदा नहीं कर सकता। इधर शिपर marvel के सामने मोनिका का दर्द छलक जाता है। वो नम आंखों से कहती है, तुमने पृथ्वी छोड़ते हुए मुझसे कहा था कि बस मैं यूं गई और यूं आई और मैं आस लगाए आसमान की तरफ देखती रहती थी। तो marvel इस बात का सही से जवाब नहीं दे पाती। उसके बाद कमाला इस टीम का नाम the marvels रखती है। साथ ही वो दोनों को बताती है, जब डारबेन ने जंप पॉइंट खोला तब मेरा ये बैंड चमकने लगा और ये मुझे एक बार पास्ट में भी ले जा चुका है। उसकी बात सुनकर marvel बताती है, इसका मतलब ये क्वांटम बैंड्स हैं, सिर्फ वही जंप पॉइंट की मदद से ऐसा कर सकते हैं। फिर वो उन दोनों को बताती है कि अगर क्री की कहानियां सच्ची हैं तो यूनिवर्स में बना हर एक जंप पॉइंट क्वांटम बैंड से ही बना है। इस पर मोनिका कहती है, इसका मतलब दोनों क्वांटम बैंड मिलकर ही अलग अलग गैलेक्सियों को जोड़ते हैं और एक बैलेंस्ड जंप पॉइंट नेटवर्क बनाते हैं और अकेला बैंड सिर्फ एक अनस्टेबल जंप पॉइंट बना सकता है जो कि बहुत खतरनाक है। फिर तो डारबैन को अगला जंप पॉइंट बनाने से पहले हमें रोकना होगा। तभी कमाला उनको बताती है, उसने डारबैन के शिप पर स्टार्स का मैप देखा था लेकिन अब उसको याद नहीं है। तो marvel स्कल्स का टॉर्चिंग डिवाइस निकालकर उन दोनों को उसको पहनने को कहती है। इससे वो एक दूसरे की यादों में जाकर सब कुछ देख सकती हैं। इसी की मदद से marvel ने भी अपनी याददाश्त को वापस हासिल करा था क्योंकि क्री के लोगों ने उसकी यादें मिटा दी थीं। उसके बाद वो तीनों एक दूसरे की यादों को देखने लगते हैं। उनको कमाला की याद से स्टार्स का मैप मिल जाता है। वो फिर भी एक दूसरे की यादों में गहरी उतर जाती हैं जो मोनिका के लिए बहुत दर्दनाक थीं। तो वो एकदम से अपना डिवाइस उतार देती है। उसको दुखी देख कमाला उसके गले लग जाती है और marvel को भी गले लगने को कहती है। marvel के गले लगते ही मोनिका शांत हो जाती है। फिर वो तीनों पता लगा लेती हैं कि डारबेन जंप पॉइंट्स की मदद से अपने ग्रह हाला को फिर से बसाना चाहती है, जिसके लिए उसने पहले टार्नेक्स ग्रह की हवा हाला तक पहुंचाई और अब उसको पानी चाहिए। तो marvel बताती है, इस ब्रह्मांड में अलादना ही एक ऐसा ग्रह है जहां पर निन्यानवे पॉइंट छह तीन पानी है। अलादना का नाम आने से marvel थोड़ा सा अजीब सा बिहेव करती है। उसके बाद वो प्लान बनाती हैं कि वो अलादना पहुंचकर डारवेन से उसका बैंड छीन लेंगी, लेकिन उससे पहले वो अपने आपस के स्विच होने वाली प्रॉब्लम को अच्छे से काबू करने के लिए शिप पर ही उसकी प्रैक्टिस करती हैं और अपने हो रहे स्विच को समझ जाती हैं। फिर वो जंप पॉइंट की मदद से अलादना ग्रह पहुंच जाती हैं। ग्रह पर उतरने से पहले marvel उन दोनों को बताती है वो यहाँ पर कुछ ज्यादा ही फेमस हैं। उन दोनों को उसकी बात नॉर्मल लगती है। ग्रहवासी उनके सामने आते ही नाच गाकर उनका स्वागत करते हैं। तभी कमाला और मोनिका को पता चलता है marvel इस ग्रह के राजकुमार यान की पत्नी और यहाँ की राजकुमारी हैं। ये पता लगते ही दोनों के होश उड़ जाते हैं। तो वो बताती है कि वो सिर्फ मेरा एक दोस्त है, ये सब मुझे एक समझौते के तौर पर करना पड़ा।
marvel आगे कहती है, यहाँ के लोग गाकर ही अपनी बात कहते और सुनते हैं। फिर राजकुमार यान के आते ही marvel अपनी ड्रेस बदलकर उनकी परंपरा के अनुसार राजकुमार के साथ नाचती गाती है। उसके बाद राजकुमार उन तीनों के लिए ड्रेस का इंतजाम करता है। marvel अपने आने का मकसद बताकर राजकुमार और सेना को लड़ाई के लिए तैयार करती है। तभी डारबेन अपनी सेना के साथ वहां आ जाती है और राजकुमार से उसके आगे झुकने को कहती है, पर राजकुमार वैसा करने से साफ मना कर देता है। राजकुमार के मना करते ही उनमें जंग छिड़ जाती है। काफी देर लड़ाई करने के बाद डारबेन को कमाला के हाथ में क्वांटम बैंड की दूसरी जोड़ी दिखाई दे जाती है, तो मोनिका कमाला को वहां से भगा देती है। फिर डारबेन लड़ते हुए marvel को घूंसा मारती है, जिससे वो दूर जाकर गिरती है और उसे मौका मिल जाता है। वो वहां जंप पॉइंट खोल देती है, जिसके प्रेशर से अलादना का पानी हाला पर खींचने लगता है, लेकिन जंग फिर भी जारी रहती है। और जब कमाला को एहसास हो जाता है कि क्री की मिसाइल उनके क्राफ्ट को उड़ा देगी, तो वो जंप पॉइंट को खोलकर तीनों के साथ किसी दूसरे ब्रह्मांड में आ जाती है। इस पर कमाला marvel को समझाती हुई कहती है, मुझको अपने बैंड को उससे बचाना था, इसीलिए उसने जंप पॉइंट खोला। तो marvel उनको सच्चाई बताते हुए कहती है कि क्री पर हजारों साल से सुप्रीम इंटेलिजेंस का राज था, जिसकी वजह से वहां जंग छिड़ गई। तो जंग को रोकने के लिए मैंने सुप्रीमर को खत्म कर दिया, लेकिन उसके खत्म होते ही वहां सब कुछ बिगड़ता चला गया और मेरी वजह से वहां तबाही हुई, जिससे हाला की हवा दूषित हो गई। इसीलिए वो लोग मुझको महाविनाशक कहते हैं और इसी गिल्टी की वजह से मेरी याददाश्त आ जाने के बाद भी मैं मोनिका के पास लौट नहीं पाई, बस सब कुछ सही करने में लगी रही। उसकी बात सुनकर मोनिका कहती है, इन सब हादसों से फैमिली को फर्क नहीं पड़ता, उस समय मुझको तुम्हारी जरूरत थी। और उसके बाद वो दोनों इमोशनल हो जाती हैं। फिर marvel बताती है, मुझसे बदला लेने के लिए डारबेन उन जगह और लोगों को निशाना बना रही है जो मेरे लिए मायने रखते हैं। इधर सेबर पर फ्यूरी को बड़े अजीब से दिखने वाले अंडे मिलते हैं, जिसकी वजह से सेबर की ए आई सबको वहां से सुरक्षित निकल जाने को कहती है। तभी फ्यूरी को पता चलता है वो सारे अंडे गूज के हैं, जिसमें से उसके बच्चे निकलने शुरू हो जाते हैं। लेकिन उन लोगों के पास वहां से निकलने के लिए एक ही एस्केप पॉड बचता है। इतनी देर में marvel, कमाला और मोनिका सेबर पर आ जाते हैं। वो देखती हैं बिल्लियों के बच्चों ने वहां मौजूद मेंबर को निगल लिया है, तो marvel उस बिल्ली के बच्चे को वैसा करने से रोकती है। तो फ्यूरी उसको बताता है, बिल्लियों को इन लोगों को निगल जाने दो, क्योंकि इससे ये सब एक पॉड्स में फिट हो जाएंगे। तभी मोनिका बताती है, डारबेन हमारा सूरज ही हाला पर ले जाने वाली है। इतने में बिल्ली के बच्चे सभी मेंबर्स को निगल जाते हैं। उसके बाद फ्यूरी और कमाला की फैमिली बिल्लियों के साथ ही एस्केप पॉड में बैठकर सही सलामत पृथ्वी पर आ जाते हैं। डारबेन पृथ्वी का सूरज अपने ग्रह पर ले जाने के लिए जंप पॉइंट खोल देती है। तभी marvel, मोनिका और कमाला डारबेन के शिप पर आकर उससे लड़ने लगती हैं। उनकी लड़ाई में डारबेन बुरी तरह से घायल हो जाती है, लेकिन वो अपना बैंड देने से मना कर देती है।
जिससे वो जंप पॉइंट को बंद ना कर दें और उसका बदला अधूरा ना रह जाए। तो मोनिका डारबैन को बताती है, तुम्हारा सूरज अभी भी पूरी तरह से बुझा नहीं है और उसको फिर से रोशन करने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए वो marvel के पास है। marvel अपनी गलती सुधारने के लिए उनके सूरज को रोशन करने के लिए राजी हो जाती है। फिर वो जैसे ही डारबैन की मदद करती है, तभी डारबैन बड़ी चालाकी से कमाला को अपने वॉर हैमर के नीचे दबाकर उससे उसका बैंड लेकर उसे पहन लेती है और इससे पहले वो दोनों बैंड को आपस में टकरा पाती, तभी marvel उसे लेकर अंतरिक्ष में आ जाती है और अपनी ऊर्जा उन दोनों बैंड्स में भर देती है। अब डारबैन को जैसे ही मौका मिलता है तो वो एक और जंप पॉइंट खोलने के लिए बैंड को आपस में टकरा देती है, जिससे बैंड से निकलने वाली असीम ऊर्जा डारबैन को ही नष्ट कर देती है। साथ ही वो जंप पॉइंट को चीरकर उसको कंट्रोल से बाहर कर देती है। कमाला marvel और बैंड को वापस शिप पर ले आती है। जंप पॉइंट को फटा हुआ देखकर मोनिका बताती है, डारबैन ने एक असामान्य वर्म होल बना दिया है और उसके दूसरी तरफ कोई दूसरी डायमेंशन है, यानी कि दूसरा आयाम, जिसमें हमारा ब्रह्मांड खिंचता चला जा रहा है। फिर कमाला के पूछने पर मोनिका बताती है, इसको बंद करने के लिए तुम और marvel इतनी एनर्जी बना सकती हो जितनी एनर्जी से वर्म होल बना था, और मैं उस सारी एनर्जी को जमा करके उस वर्म होल के अंदर जाकर उसको ठीक कर सकती हूँ। इस बात पर marvel उससे कहती है, एक साथ पावर यूज करने से तो हम स्विच हो जाएंगे। तभी कमाला बताती है, दोनों बैंड्स के टकराने के बाद अब हम स्विच होना बंद हो गए हैं। फिर कमाला दूसरे बैंड को भी पहनकर उनको आपस में टकरा देती है, जिससे बेहिसाब ऊर्जा निकलती है। marvel भी अपनी एनर्जी मोनिका पर फेंकने लगती है। उन दोनों की एनर्जी से मोनिका का पूरा शरीर ऊर्जा से भर जाता है और उसमें एक तारे जितनी ऊर्जा आ जाती है। वो वॉर्म होल के दूसरी तरफ जाकर उसको बंद करने लगती है, लेकिन उसको बंद करने के चक्कर में मोनिका उसी आयाम में रह जाती है और marvel भी उसको रोक नहीं पाती, जिसकी वजह से कमाला marvel से लिपटकर बहुत रोती है। उसके बाद कमाला पृथ्वी पर आकर फ्यूरी को बताती है, मोनिका किसी अनजान आयाम में फंस गई है और captain marvel अपना वादा पूरा करने के लिए हाला गई है। वो वहाँ के सूरज को फिर से रोशन कर देती है। अब हाला पर हवा, पानी और सूरज की रोशनी तीनों वापस आ चुकी थी। उसके बाद marvel सबको लेकर लूसियाना अपने दोस्त और मोनिका की माँ मारिया के यहाँ आ जाती है। वो सभी अपने सामानों के साथ marvel का भी सामान उस घर में लगाने लगते हैं। साथ ही कमाला का परिवार भी वहीं रहने के लिए आता है। वहीं कमाला को मारिया का प्लेन दिखाई देता है जो उसने मोनिका के लिए तैयार किया था। उसमें बैठकर marvel कमाला को बताती है, जब तक मोनिका वापस नहीं आती तब तक मुझे इसका ख्याल रखना है। दोस्तों, इसका प्री क्रेडिट और मिड क्रेडिट सीन हम दूसरी वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे और ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है।
आशा करता हूं कि आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और भी मूवी के एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।